राधे राधे मेरे प्यारे भाईयों बेहनों माताओं पाबंधों संसकार की वाते चैनल में आपका स्वागत है बंधों आज माग मास सोमवार के दिन मैं आपके लिलाई हूँ भगवान शिव की कथा बंधों माग मास में भगवान शिव की कथा सुनने का भी बहुत अधिक महात्व है क्योंकि माग मास में भगवान विश्नो की पूजा के सासार भगवान शिव की पूजा भी की जाती है बंधों आज माक मास में सोंवार के दिन यदि आप भगवान शिव की इस कथा को सुनते हैं तो भगवान शिव शिग्र आपकी हर मनो कामना पूरी करेंगे बंधों, पूरण विश्वास, सच्ची निष्ठा और एकाग्रमन के साथ ही पूरी कथा को सुने ताकि आपको पूरण फल की प्राप्ति हो सके बंधों, यदि आपने हमारी चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की जानकारी सबसे पहले हो सके बंधों वीडियो को पूरी सुने, सुनने के बाद कमेंट बोक्स में जे शिवशंकर भोली ना जरूर लिखें लक्ष्मी सहित भगवान विश्णू शंभू के पास हाज जोड कर खड़े हुए और बोले देव देव, महादेव, दया सागर प्रभो, तात आप संपूरन जगत के पिता हैं और सती देवी सत की माता है आप दोनों सत पुरुशों के कल्यान और दुष्टों के दमन के लिए सदा लीला पुर्वक अफ्तार ब्रहन करते हैं यह सनातन शुती का गतन है आप चिकने नील अंजन के समान शोभा वाली सती के साथ जिस प्रकार शोभा पा रहे हैं मैं उससे उल्टे लक्षमी जी के साथ शोभा पा रहा हूं अथात सती नीलवरना तथा आप गोरवरन है उस से उल्टे मैं नीलवरन तथा लख्मी गोरवरना है नारग मैं देवी सती के पास आकर ग्रह सुत्रोप विधी से विस्तार पुर्वत सारा अगनी कारे कराने लगा मुझ आचारे तदा अब्रहामनों की आग्या से शिवा और शिवने बड़े हर्ष के साथ विधी पुर्वत अगनी की परिक्रमा की उस समय वहां बड़ा अद्वत उस्सव मनाया गया गाजे बाजे और नरित्ते के साथ होने वाला वह उस्सव सब को बड़ा सुखत जान पड़ा इसके बाद भगवान विष्णु बोले सदा शिव मैं आपकी आग्या से यहां शिवतत्व का वर्नन करता हूँ समस्त देवता दूसरे दूसरे मुनी अपने मन को एकागर करके इस विशे को सुने भगवन आप प्रधान और अप्रधान हैं आपके अनेक भाग हैं फिर भी आप भाग रहित हैं जोतिर में स्वरूप वाले आप परमेशर के ही हम तीनों देवता अंश हैं आप कोन मैं कोन और ब्रह्मा कोन हैं आप परमात्मा के ही ये तीन अंश हैं जो सिष्टी पालन और सनहार करने के कारण एक दूसरे से भिन प्रतीद होते हैं आप अपने स्वरूप का चिंतन कीजिए आपने स्वयम ही लीला पुर्वत शरीधारन किया है आप निर्गुन ब्रह्म रूप से एक हैं आप ही सगुन ब्रह्म हैं हम ब्रह्मा विश्णू रुद्र तीनों आप के अंश हैं जैसे एक ही शरीर के भिन भिन अव्यव मस्तव गीर्वा आदी नाम धारन करते हैं तथा पी उस शरीर से भिन नहीं हैं उसी प्रकार हम तीनों अंश आप परमेश्वर के ही दिर में आकाश के स्मान सरव्यापी एवं निरलेप स्वयमी अपना धाम पुरान कुटस्त अव्यक्त अनन्त नित्य तथा दिर्ग आदि विशेशनों से रहित निर्विशेश ब्रह्म हैं वही आप शिव हैं आप ही सब कुछ हैं ब्रह्मा जी कहते हैं मुनिश्वर भगवा विश्नों की यह बात सुनकर महादेव जी बड़े प्रसन हुए इसके बाद उस विवहा यग्ये के स्वामी परमेश्वर शिव प्रसन हो लोकी की गती का आश्यले हाद जोड कर खड़े हुए मुझ ब्रह्मा से प्रेम पुर्वक बोले शीव ने कहा ब्रह्मन आपने सारा विवाही कारे अच्छी तरह संफन करा दिया अब मैं प्रसन हूँ आप मेरे आचारे हैं बताएए आपको क्या दक्षना दूँ सुर जेष्ट आप उस दक्षना को मांगिए महाभाग यदि वह अत्यन दुरलब हो तो भी उसे शिक्र कहिए मुझे आपके लिए कुछ भी अधे नहीं है मुने भगवान शंकर का यह वचन सुनकर मैं हाथ जोड विनी जिस से उन्हें बारंबार प्रणाम करके बोला देवेश यदि आप प्रसन हो और महेशर यदि मैं वर पाने के योग्य हूं तो प्रसंता पुर्वत जो बात कहता हूं उसे आप पूरन कीजिए महादेव आप इसी रूप में इसी वेदी पर सदा विराजवान रहें जिस से आपके दर्शन से मनुष्यों के पाप धुल जाएं चंद्रशेकर आपका सनिध्य होने से मैं इस वेदी के समेप आश्रम बना कर तपस्या करूं यह मेरी अभिलाशा है चैत्र के शुकल पक्ष की त्रियोश्य को पुर्व फागुनी नक्षत्र में रवी वार के दिन इस भूतल पर जो मुनुष्य भक्ती भाव से आपका दर्शन करे उसके सारे पाप नश्ट हो जाएंगे विपुल पुन्य की व्रिधी हो और समस्त रोगों का सर्वथा नाश हो जो नारी दुर्भगा वंध्या कानी अत्वा रूप ही ना हो वहें भी आपके दर्शन मात से अवश्य रिदोश हो जाएंगे मेरी यह बात उनकी आत्मा को सुख देने वाली थी इसे सुनकर भगवान शिव ने प्रसंचित से कहा विधात है ऐसा ही होगा मैं तुम्हारे कहने से संपूरन जगत के हित के लिए अपनी पत्नी सती के साथ इस वेदी पर सूस्थिर भाव से स्थित रहूँगा ऐसा कहकर पत्नी साइद भगवान शिव अपनी आशिरूपनी मूर्ती को प्रगट करके वेदी के मध्यभाग में विराजमान हो गए इसके बाद स्वजनों पर सनहें रखने वाले परमेश्व शंकर दक्ष से विदाले अपनी पत्नी सती के साथ के लाश जाने को तयार हु मुनियों और शिव गनों ने नमसकार पुर्वग नाना प्रकार की स्तुदी करके बड़े आनन से जेजेकार किया इसके बाद दक्ष की आग्या से भगवान शिव ने प्रसंता पुर्वग सती को व्रिशव की पीट पर बिठाया और स्वयम भी उस पर आरूड हो ये देखा किसमान शोभा पा रही थी उस समय उन नव दमपती की शोभा देख शिव विष्णु आदिस्वमस्तेवता मरीची आदि महरीशी दूसरे लोग ठगे से रहे गए फिल डुल भी ना सके और दक्ष भी मोहित हो गए इसके बाद कोई बाजे बजाने लगे दूसरे ल दक्ष को प्रसंता पुर्वक लोटा दिया और स्वयम प्रेमा कुल हो प्रमत गनों के साथ अपने धाम को जा पहुंचे यद्दिपी भगवान शिव ने विष्णु आदी देवताओं को भी विदा कर दिया तो भी वे बड़ी प्रसंता और भक्ति के साथ उन्हें उनके स मुनियों दूसे लोगों का बहुत आधर सम्मान करके प्रसंता पुर्वक उन्हें विदा किया चम्भू की आज्याले वे विष्णु आदी सब देवतां तथा मुनी नमस्कार रोस्तुति करके मुख पर प्रसंता की चाप लिए अपने अपने धाम को चले गए सदाशीव चिंतन करने वाले भगवान शिप भी अत्यान आनंदित हो हिमाले के शिखर पर रहकर अपनी पत्नी दक्ष करन्यासती के साथ विहार करने लगे सुच जी कहते है मुनियों पुर्वकाल में सेंबू मरमंतर में भगवान शंकर और सदी का जिस प्रकार विवाह हुआ मैं सारा प्रसंग मैंने तुमें सुनाया जो भी वहा काल में यग्ये में किसी भी शुबकारे के अरम में भगवान शंकर की पूजा करके शांत चित से उसका सारा करम विवाहिक आयोजन बिना किसी बिगन बाधा के पूरन होता है और दूसरे शुब करम भी सदा निर्विघन पूरन होते हैं इस शुब उफाक्ष्यान को प्रेम पुर्वक सुन कर विवाहित होने वाली कन्या भी सुख सुभाक्य सुशीर्टा और सदाचार बंधों यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेर भी जरूर करें धन्यवाद